दोस्तों, अगर आप Stop Loss लगाना चाहते हैं अपने Delivery Stocks पे, तो आज के वीडियो में उसकी विधि मैं आपको बताने वाला हूँ। वैसे इसके दो तरीके होते हैं, एक तो जीटीटी के थ्रू होता है और एक होता है मैनुअली लगाना। जीटीटी एक अलग प्रोसेस है जिसके बारे में मैं आपको कभी और बताऊंगा, लेकिन इस वीडियो में आपको मैं मैनुअली आज बताने वाला हूँ कि कैसे आप Stop Loss लगा सकते हो। तो आपको सिंपली ट्रेड्स पर चले जाना है। ट्रेड्स पर क्यों जाना है वो आपको आगे समझ में आ जाएगा। ट्रेड्स पर जाने के बाद आपको अपनी होल्डिंग्स में जाना है, क्योंकि Stop Loss आप उसी पर लगा सकते हैं जो आपके पास होल्डिंग्स में रखा हुआ है, जैसे कि हमने खरीदा था। जब आपको Stop Loss लगाना है तो आप उस शेयर को चूज कर लेंगे जो जिस पर आपको Stop Loss लगाना है। तो ये होल्डिंग हमारी है टाटा स्टील की, उसको मैंने सेलेक्ट कर लिया है यहाँ पर। अब क्योंकि मुझे इस पर Stop Loss लगाना है, Stop Loss क्यों लगाना है? ताकि मेरा ज़रूरत से ज़्यादा घाटा ना हो जाए, ज़रूरत से ज़्यादा लॉस मुझे बियर ना करना पड़े। तो मैं यहाँ पर जो है सेल का बटन दबा दूंगा। सेल का बटन दबाते ही यहाँ पर ये ऑप्शन आएगा select exchange to trade on NSE Tata Steel, ये सारी चीज़ें यहाँ पर सिलेक्टेड है। हमें सिर्फ कंटिन्यू का बटन दबा देना है। मैं कंटिन्यू दबाऊंगा और कंटिन्यू दबाते ही यहाँ पर मेरे सामने सारी चीज़ें निकल कर आ जाएगी। सेल का मतलब है कि भाई आप बेचना चाह रहे हैं इसको, लेकिन हम लगा रहे हैं Stop Loss. तो ये Stop Loss limit और Stop Loss मार्केट दो ऑप्शन हमारे पास यहाँ पर भी होते हैं। सबसे पहले Stop Loss limit हम देखते हैं। इसको मैं सिलेक्ट कर लूँगा और उसके बाद मैं यहाँ पर चीज़ें भरना शुरू करूँगा। क्वांटिटी कितनी रखनी है, सारी की सारी पे मैं Stop Loss लगाऊंगा। प्राइस कितना रखना है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। भाई Stop Loss लगा रहे हैं, इसका मतलब हम कुछ ना कुछ परसेंटेज लेंगे कि भाई एक सौ सात रुपये पंद्रह पैसे का है तो मेरा Stop Loss रहेगा एक सौ छः रुपये पर, कि भाई एक सौ छः अगर एक या फिर एक सौ पाँच रुपये इसका प्राइस आ जाता है तो मैं इसको बेचना चाहूँगा, ठीक है। और यहाँ पर डालूंगा मैं ट्रिगर प्राइस। अब ट्रिगर प्राइस क्या होता है वो मैं बता देता हूँ आपको क्या होता है। तो यहाँ पर मैं एक सौ पाँच रुपये पचास पैसे का ट्रिगर प्राइस डालता हूँ। अब क्या होता है, ट्रिगर प्राइस और प्राइस अलग अलग क्यों है वो आप समझ लीजिए। ट्रिगर प्राइस यानी कि वो प्राइस अगर तो जैसे ही आपके स्टॉक का प्राइस इतना गिर जाता है तो ये जो आपका ऑर्डर है वो ट्रिगर होकर के एक्सचेंज के पास चला जाएगा, लेकिन जब तक ये प्राइस उसे नहीं मिलेगा तब तक ये बिकेगा नहीं। और अगर मान के चलिए एक सौ पाँच रुपये पाँच पचास पैसे से ही ये लौट जाता है वापस की ओर, तो आपका जो है ऑर्डर वो कैंसिल हो जाएगा। तो ये आप एक प्रकार से थोड़ी सी सहूलियत बरत रहे हैं। लेकिन तो ये Stop Loss limit आप इस तरीके से लगा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर दूसरा जो ऑप्शन है वो है Stop Loss मार्केट का। Stop Loss मार्केट अगर मैं लगाता हूँ तो यहाँ पर मुझे सिर्फ ट्रिगर प्राइस सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलता है, मार्केट प्राइस का ऑप्शन नहीं मिलता है। इसका क्या मतलब हुआ कि जैसे ही प्राइस एक सौ पाँच रुपये पाँच पैसे तक गिर जाएगा, ये वाला प्राइस एक सौ पाँच रुपये पाँच पैसे तक गिर जाएगा, मेरा जो ऑर्डर है वो ट्रिगर होकर के एक्सचेंज के पास चला जाएगा और जो भी मार्केट प्राइस अवेलेबल है, क्योंकि मैंने यहाँ पर मार्केट सेलेक्ट किया है, तो एक सौ पाँच रुपये पाँच पैसे टच करके अगर ये एक सौ छः रुपये भी पहुंच जाता है तो मेरा ऑर्डर जो है वो बिक जाएगा। अगर ये एक सौ दस भी पहुंच जाएगा तो भी मेरा ऑर्डर बिक जाएगा, क्योंकि ये ट्रिगर हो गया था। तो ये तरीके हैं, आप चाहें तो Stop Loss limit लगा लीजिए। तो चलो फटाफट इसको जो है हम एग्जीक्यूट करते हैं। अभी हमने ये Stop Loss लगाया हुआ है, तो स्वाइप टू सेल जैसे ही हम करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो कि ऑर्डर लग गया है। अब ये पेंडिंग में रहेगा, अब ये जो ऑर्डर है ये पेंडिंग में रहेगा क्योंकि हमारा प्राइस अभी तक हिट नहीं हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हो ऑर्डर ट्रिगर पेंडिंग, तब तक पेंडिंग में रहेगा जब तक ये हिट नहीं कर देता है हमारे प्राइस को। अब मैं आपको ये अभी हमने Stop Loss limit करके लगाया है, अभी मैं इसको कैंसिल करता हूँ और Stop Loss मार्केट भी लगाकर आपको दिखा देता हूँ। लेकिन अगर आप चाहें कि भाई आपको लग रहा है कि यार Stop Loss थोड़ा और नीचे ऊपर रहना चाहिए था, आपने गलत ऑर्डर लगा दिया, तो आप चाहें तो यहाँ से मॉडिफाई भी कर सकते हो। सिंपल मॉडिफाई के बटन पे जाना है और यहाँ पर आप वापस जो है चीज़ें फिल करके स्वाइप टू मॉडिफाई कर सकते हो। तो देखो जैसे मैं यहाँ पर प्राइस डालूँ, मैंने ये कर दिया छः और अब मैं स्वाइप टू मॉडिफाई कर लेता हूँ, ये वाला बटन आगे सरका देता हूँ और ये मॉडिफिकेशन जो है वो हो गया। तो ये देखिए ऑर्डर में यहाँ पर आपको दिखाई देगा ट्रिगर जो है पेंडिंग में है, इस पर मैं जैसे टैप करता हूँ ये ऑर्डर मुझे अंदर मिल जाता है। अगर अब देखिए क्योंकि ऑर्डर मैंने लगा दिया, अब मुझे कैंसिल करना है, मुझे लगता है कि यार Stop Loss लगाने की ज़रूरत नहीं है, या फिर मुझे Stop Loss मैं बाद में लगा दूंगा, या कुछ और मुझे चेंज ही करना है, या मुझे ये ऑर्डर कैंसिल ही करना है, तो मैं यहाँ पर सिंपली ये जो कैंसिल का बटन है वो दबा सकता हूँ और ये देखिए ऑर्डर कैंसिल करना है तो यस कैंसिल का बटन दबा करके आप इस ऑर्डर से बाहर निकल सकते हैं। अब मैं आपको Stop Loss limit अभी आपने देख लिया, अब Stop Loss मार्केट भी दिखा देता हूँ कैसा दिखाई देता है। तो ऑर्डर अगेन से भी जा सकते हैं, लेकिन हम जाएंगे हमारे जो होल्डिंग का पोजीशन है उससे। ये मैं वापस सेलेक्ट करूँगा, वही विधि अपनाएंगे सेल वाली, सेल करूँगा, कंटिन्यू करूँगा। यहाँ पर मैं Stop Loss मार्केट सेलेक्ट करूँगा, यहाँ पर मैं ट्रिगर प्राइस डालूंगा कि भाई चलो एक सौ पाँच रुपये मैंने ट्रिगर प्राइस डाल दिया है। ये देखिए मार्केट ही सिलेक्टेड है, ये वाला ऑप्शन यहाँ पर कुछ और सिलेक्टेड नहीं है, तो एक सौ पाँच रुपये जैसे टच करता है ऑर्डर अपने आप एग्जीक्यूट हो जाएगा। मुझे सिर्फ स्वाइप टू सेल करना है अभी, और ये देखिए ऑर्डर जो है मेरा लग गया। ये ऑर्डर ट्रिगर पेंडिंग में ही है क्योंकि अभी पेंडिंग प्राइस लिया नहीं है। ये मॉडिफिकेशन भी सेम तरीके से आप कर सकेंगे। तो बस दोस्तों यही था आज के वीडियो में Stop Loss लगाने का तरीका। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।